नमस्कार, Jyotish और Vastu के चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे shiv pooja के बारे में। manchaha जीवन साथी आप प्राप्त करना चाहते हैं, आपके इस विवाह की उम्र हो गई है और आपको कोई पसंद नहीं आ रहा है जिसको आप अपना जीवन साथी बनाएं, या आप जिसे पसंद करते हैं उससे आप विवाह नहीं कर पा रहे हैं, तो अपने manchaha जीवन साथी से आपकी शादी होके रहे और आपका वैवाहिक जीवन सुख में हो, इसके लिए अपनी मनोकामना भगवान शिव के मंदिर में कैसे प्रकट करें, इस वीडियो में इसकी चर्चा की जाएगी। तो फ्रेंड्स, आप shiv pooja के लिए जा रहे हैं, अपनी थाली तैयार कर लीजिए और जो भी सामग्री आप लेते हैं आप ले लीजिए। आपको मेन ये काम करना है कि आपको ग्यारह बीलपत्र लेने हैं। अब बीलपत्र को भगवान शिव को किस टाइप से चढ़ाना है और इसका मैं एक तरीका बताती हूँ। आप ग्यारह बीलपत्र लीजिए और ग्यारह ही सफ़ेद पुष्प लीजिए। अब फ्रेंड्स, आप शिव मंदिर के अंदर बैठ जाइए। इस टाइप से बैठिए कि शिव का लिंग आपके बिल्कुल करीब रहे और भगवान नंदी आपसे थोड़े से दूर रहें। और जहाँ से शिवलिंग पे जल चढ़ाने पे जो नीचे गिरता है जल, वो स्थान आपसे दूर रहे। तो आप सबसे पहले भगवान शिव के लिंग पे जल चढ़ाना है, तो आप सबसे पहले शिवलिंग पे जल मत चढ़ाइए फ्रेंड्स। आप सबसे पहले जहाँ से जल नीचे गिरता है शिवलिंग से, वो जो जलाधारी है वहाँ पे आप जल चढ़ाइए। राइट हैंड साइड पर चढ़ाइए पहले, फिर लेफ्ट हैंड साइड पर चढ़ाइए, उसके बाद बीच में चढ़ाइए, वहीं से जहाँ जल गिरता है वहीं पे। अब भगवान शिव के दो पुत्र और एक पुत्री पे आपने जल चढ़ा दिया। भगवान गणेश राइट हैंड साइड पे है, भगवान कार्तिकेय लेफ्ट हैंड साइड पे है और बीच में भगवान शिव की सबसे छोटी पुत्री है, जो एक लाइन बनी हुई है वो भगवान शिव की छोटी पुत्री की है। अब आप शिव के लिंग, शिवलिंग के आसपास जो गोल एरिया है, जहाँ पे आप लिंग रखा हुआ है, वो गोल एरिया है वो माता पार्वती का है, उस पे जल चढ़ाइए और फिर भगवान के शिवलिंग पे जल चढ़ाइए। जल चढ़ाने के बाद आप भगवान नंदी पे जल चढ़ाइए। उसके बाद फ्रेंड्स, आप बेलपत्र लीजिए। बेलपत्र चढ़ाने में आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आपको बेलपत्र की पत्ते वाला एरिया किधर रखना है और बेलपत्र की डंडी किधर रखनी है। इसका एक सीधा सा नियम है फ्रेंड्स कि अगर आप किसी को पुष्प या फूल अर्पित करते हैं या गिफ्ट में देते हैं तो आप फूल का मुख लेने वाले की तरफ रखते हैं, जिसको आप दे रहे हैं उसकी तरफ आप डंडी नहीं रखते हैं, डंडी आप अपनी तरफ रखते हैं और फूल का मुख जिसको भी आप फूल दे रहे हैं उसकी तरफ रखते हैं। तो इसी टाइप से भगवान शिव को आपको बेलपत्र अर्पित करना है। आपको डंडी वाला एरिया आपको भगवान शिव की जो जलाधारी है, जहाँ से शिवलिंग के वहाँ जल नीचे ज़मीन पे गिरता है, उस साइड में डंडी रखनी है और लिंग की तरफ आपको पत्ती वाला एरिया रखना है। यानी कि आप बेलपत्र भगवान शिव को अर्पित कर रहे हैं तो शिव की तरफ़ डंडी मत रखिए। डंडी आप उस साइड में रखिए जहाँ से जल नीचे गिर रहा है। तो आप सबसे पहले भगवान शिव को ग्यारह में से दस बेलपत्र आप भगवान शिव को चढ़ा दीजिए। फिर पुष्प भी आप चढ़ा दीजिए। फिर जो आखिरी बेलपत्र और आखिरी पुष्प बचा है, उस पुष्प को बेलपत्र के ऊपर रखते हुए अपनी मनोकामना बोलते हुए भगवान शिव को अर्पित करें। उसके बाद जो आपने बेलपत्र चढ़ाए हैं, उसमें से एक बेलपत्र लें और उसे धो, उसे भगवान शिव के लिंग पे आसपास पानी चढ़ाते हुए, उससे धोते हुए और नंदी भगवान को आपको उसको देना है। तो नंदी भगवान को देने का भी एक फ्रेंड्स तरीका है। आप कई लोग होते हैं नंदी भगवान के सिर के ऊपर, पीठ के ऊपर बेलपत्र चढ़ा देते हैं। वो तो अपनी भावना से चढ़ा देते हैं, पर अगर आप अपनी मनोकामना को जीवन साथी से संबंधित या शादी से संबंधित मनोकामना पूरी करना चाहते हैं तो उसके लिए भगवान नंदी पे आप बेलपत्र इस टाइप से चढ़ाना है कि जो भगवान नंदी हैं, उनका एक पाँव ऊपर उठा हुआ है आगे का और एक पाँव नीचे है। तो जो पाँव ऊपर उठा हुआ है भगवान नंदी का, उस नंदी यानी कि वो जो बैल है बैल भगवान है तो नंदी भगवान का जो पाँव ऊपर उठा हुआ है, उसके ऊपर आपको बेलपत्र रखना है। वो ही बेलपत्र रखना है जो भगवान शिव को आपने अर्पित किया था। अभी आपने ग्यारह बेलपत्र चढ़ाए हैं, उन्हीं में से जो दस चढ़ाए थे, उन्हीं में से एक बेलपत्र लेके और भगवान नंदी के जो पाँव ऊपर हुआ हुआ है, उसके ऊपर रखिए। फिर भगवान नंदी के कान के अंदर आप अपने शादी से संबंधित प्रॉब्लम जो है या जो भी आपकी manchaha जीवन साथी जिससे आप शादी करना चाहते हैं, उसके बारे में भगवान नंदी को बताएँ और शीघ्र विवाह के लिए उनसे प्रार्थना करें। इस टाइप से फ्रेंड आप ग्यारह बार पूजा कीजिए। वैसे आपको फ़र्क तो दो या तीन बार में ही मालूम पड़ने लग जाएगा, परंतु ग्यारह बार करने पे आपका मनचाही जगह शादी होने की पूरी पूरी उम्मीद आपको दिखने लग जाएगी। तो इस टाइप से भगवान नंदी को और भगवान शिव को अपनी समस्या बताने से वो समस्या शीघ्र ही हल हो जाती है। तो भगवान शिव का इस टाइप से पूजन कीजिए फ्रेंड्स, बेलपत्र इस टाइप से आप चढ़ाइए ताकि आपकी मनोकामना पूरी हो। मेरी पूरी वीडियो इस shiv pooja के बारे में एक के बाद एक आप देखते रहिए। उसमें पूरा विस्तार से बताया गया है कि कैसे जल चढ़ाना चाहिए, कैसे बेलपत्र चढ़ाना है, चावल चढ़ाने से क्या होता है, शहद से क्या होता है, दूध से क्या होता है, दही से क्या होता है, सभी चीज़ों का और सभी समस्याओं का निदान मेरे वीडियो के अंदर किया जा रहा है। वीडियो को आप आखिर तक देखें, अच्छा लगे तो लाइक करें, इसे शेयर करें ताकि दूसरों का भला हो और उस पुण्य में आप भी भागीदार बने।
आपका आने वाला जीवन सुखी हो, समृद्धिशाली हो, आपकी मनोकामना पूरी हो। इसी शुभकामनाओं के साथ नमस्कार।